ओम सिरी गनेशा इनमा दोश्तू एश्ट्रू समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिक्ष वागत हैं दोश्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 31 मार्च सुक्रवार के रासी फल के बारे में कि इह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत पर पूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाए भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मीन राशी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज किसी कार्रे को लेकर अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभवना पाई जाती है यदि आप किसी तरह की कार्रे योजनाओं को विस्तार करने की कुशिस करते हैं या किसी नए कार्रे का सुबारम करना चाते हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तों साती सात भूमी, भवन, वाहन, आदी के खरीदने के भी आज अच्छे योग बन रहे हैं वेग्यानिक दश्टिकॉन और उन्नत सोच आपको आगे बढ़ाने में साहिता प्रदान करेगी बड़े वजर्गों का इश्न है और आशिरवाद आप पर बना रहेगा दोस्तों साती सात जिस समाचार को प्राप्त करनी के लिए आप काफी समय से प्रियास कर रहे थे हैं आज उसमें आपको सफलतावस्ट से मिलेगी सिर्फ अपने कारे को योजना बद तरीके से करने की आपको आवश्च रखता है नोकरी के लिए दी गई प्रितियोगी परिक्षा के पेड़ाम भी आपके पक्ष में आ सकते हैं अपने लक्ष के प्रती पूर्ण रूप से एकागर चित रहें आपको सपलता अवश्च ही प्राप्त होगी ग्यान वर्दक पुस्तकों को पढ़ने में भी समय निश्चित होगा साथ ही किसी आध्यात्मिक और प्रतिष्ट व्यक्ति का भी आज आपको आसिरवाद वे मार्ग दरसन प्राप्त होगा आज सामाजिक वैराजनेतिक गति विदियों से थोड़ी दूरी बना कर रखें इसमें समय वर्थ होने के अलावा और कुछ प्राप्त आपको नहीं होने वाला दिल की अपेक्षा दिमाग से आप निर्णे लें दोस्तो साथी साथ आपका स्वविमान किसी भी परिस्तिती में हिम्मत वे साहस नहीं छोड़ने देता यही आपकी सबसे बड़ी संपत्ती है संतान की शिक्षा से संबंदित कोई आज महत्पपूर्ण कार रहोगा एक्षित शिक्षा संस्तान में दाखिला मिलेगा अनुबवी तथा जिम्मेदार लोगों का मार्ग दर्सन आपको और अधिक मजबूत बनाएगा जिससे आपको उचित परिणाम हांसिल होंगे और आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो गलत बात का प्रतिकार करने से एक आरण ही लोग आपके विपक्ष में आएगे आपको हर काम बड़ी संजिदगी और गंबिरता से करना चाहिए थोड़ी सी भी लापरवाई के परिणाम घातक हो सकते हैं किसी रिष्टिदार के स्वास्थ को लेकर भी आज टेंसन रहेगी विध्यारती हास परिहास वे मनोरंजर आदी के व्यर्थ के काम में पढ़कर अपनी पढ़ाई के साथ समझोता ना करें पैसे के मामलों में भी किसी पर आज आपको भरोसा नहीं करना फाइदे बन रहेग आप अच्छी तरह से जांच पड़तार कर लें इस समय आर्थिक इस्तिती कुछ मंद रह सकती है घर के बड़े बुजर्गों वे वरिष्ट सदस्यों के स्वास्थ का भी आपको विशेश रूप से ध्यान रखनी के आवश शक्ता है अजनभी वे परिचित लोगों से लोगों के बीच किसी हलकी फुलकी नोक जोंक वे मतबेद की इस्तिती उत्पन हो सकती हैं किसी रिष्टिदार्च संबंदित कोई एप्रिय समचार आपको विचलित कर सकता है इसलिए आपको धहरे और सैयम बना कर रखना अतियावश शक हैं दोस्तों बात कर लेते हैं आपने प्रेम जीवन को गहराई देने का और एक दूसरे को समझने का आज दिन हैं जीवन साथी वे परिवार जनों का सैयोग आपके आत्मवल वे आत्मविश्वास को बना कर रखेगा और आप तनावमुक्त होकर अपने काम पर ध्यान दे पाएंगे दामपत्य संबंदो में मधूरता बनी रहेगी परिवार आपकी प्राथिमिक्ता पर रहेगा जीवन साथी आपकी परिस्तितियों में पूरी तरह से सहयोग देगा साथी माता पिता वे घर के बड़े बजुर्गों का आशिरवाद वे इसने आपके आत्म विश्वास को बना कर रखेगा जहां दोस्तो परिवार में आज सांती का वातावन रहेगा संतान की सहबत वे अध्यन से संबंदित जानकरी अवस्य लेते रहें किसी पुराने मित्र के मिलने से हर दिक खुसियां आपको आज प्राप्त होंगी दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपको वेवसाय केरियर कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज आस्मिक धनलाब के प्राबल योग बन रहे हैं प्रतिस प्रदाओं पर आज आप विजय पराप्त करेंगे नए कार्रे सुरू करने के लिए समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेग साति सात कारे छित्र में भी काम की अधित्ता रहेगी और दिन भगदोड में व्यतीत होगा दोस्तो साति सात आप पिछले कुछ समय से अपने व्यपार में जी तोड मेहनत वे परिश्रम कर रहेते काफी हद तक आपको इसके सकारात्मक प्रिणाम हासिल होंगे तथा के विस्तार संबंदित नई योजनाय भी बनेंगी तो आपके लिए अवस्ते ही लाबदाइक साबित होंगी वैवसाय में नएने प्रियोगों पर अमल करना आपके लिए आवशक है क्योंकि वर्तवान इस्थिति के कारण कारों की नीती में परिवर्तन जरूरी है अगर आ आगे चलकर आपके लिए बहुती लाबदाइक साबित होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आप अपने सेहत की छमताओं को बनाए रखते हुए अपने समी कामों को पूरी सारा रिक छमता के साथ करने में सफल हो सकेंगे जैं दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुत अच्छा रहेगा आज आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उरजावान महसूस करेंगे साथी साथ दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निरवत्र होने के बाद एक मुठी अखंडित चावल लें जो आप एक मुठी चावल लेंगे वे तूटे नहों बिल्कुल साबित होने चाहिए अखंडित नहीं होने चाहिए अन्य था आपको इसका सुवफल नहीं मिलेगा जो आप इस नान आदिशे निरवत्र हो जाएं एक मुठी साबुत चावल लें इसके बाद आप इन एक मुठी चावलों को मा लक्ष्मी का इसमनर करते हुए बहते हुए जल में प्राहित कर दें और साथ साथ अपनी मनों काम नहीं मांगें जो भी आपके जीवन में धन सम्मंदित परिशानें चल रही हैं समस्त परिशानें कांत करेंगी और आपको ऐसा करने से जल्द ही विसेश लाब प्राप्त होगा दोस्तो मा लक्ष्मी का इसरवाद आपको प्राप्त हो सचे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैमा लक्ष्मी अवश्य रखें और वीडियो को लैक करना ना भूलें धन्यवाद